अस्सलाम वालेकुम dear student, it's me Adeel Anjum from ELI Institute, Hafizabad Road, Gujranwala. Student, आज हम स्टार्ट करने लगे हैं Prologue to the Canterbury Tale का next one character and the name of the character is the Wife of Bath. The Wife of Bath written by Geoffrey Chaucer. अच्छा, इस करेक्टर के अंदर, इस करेक्टर के अंदर आ, थोड़ा सा मैं आपको ये गाइड कर दूं बेटा कि जॉफ्री चौसर के जो 23 डिफरेंट करेक्टर्स है Prologue to the Canterbury Tale के अंदर, इसमें दो करेक्टर ऐसे हैं जो फीमेल करेक्टर्स हैं, ठीक है। इसलिए आपको जब रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट का पूछा जाता है, पंजाब यूनिवर्सिटी के फाइनल पेपर की मैं बात कर रहा हूँ, तो आपको रेफरेंस जब फाइंड आउट करना होता है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। तो उसके लिए ये मैं आपको गाइड कर रहा हूँ कि आपको जब रेफरेंस आए और उसमें शी का वर्ड आए तो you are suppose to write on या फाइंड आउट इस तरह से कि आप या तो जनाब वाइफ ऑफ बाथ होगा उसका फीमेल करेक्टर, या दी प्रायरेस है। दो करेक्टर है इसके फीमेल, बाकी सारे के सारे मेल करेक्टर हैं जिसके ऊपर उसने जो ना क्रिटिसाइज़ किया हुआ है जॉफ्री चौसर ने। तो आ, हम आज अभी जो पढ़ने लगे हैं वो वाइफ ऑफ बाथ है। Let's start line by line. आपको पता है मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता आपका। देखें वो कहता है जी the wife of bath. यहाँ पे मैं थोड़ा सा ये गाइड कर दूं कि जॉफ्री चौसर का इस करेक्टर के ऊपर डायरेक्ट सटायर है। उसका नाम ही चेक करें, the Wife of Bath. Bath is the name of city, ये सिटी का नाम है, तो the wife of bath आप समझ सकते हैं वो क्या कहना चाह रहा है। तो इसका डायरेक्ट सटायर आपको यहाँ पे इस करेक्टर के अंदर फील हो रहा होगा, आपने महसूस किया होगा इस सेंस में कि उसका नाम देखें किस तरह से। बाकी उसने देखें, हम अगर डॉक्टर ऑफ मेडिसिन की बात करते हैं या लॉयर की बात करते हैं तो उनके नाम से हमें नहीं पता चल रहा कि उसने इनका इनके फॉलिस को डिस्कस किया हुआ है या उसने पॉजिटिव स्टेप्स जो है ना उसमें डिस्कस किया हुआ है। यहाँ पे हमें नाम ही जो है ना वही नेगेटिव नज़र आ रहा है, तो उसके अंदर उसने पॉजिटिव क्या बताना है। देखें जी क्या है वाइफ ऑफ बाथ, देखते हैं। कहता है from a parish near Bath city a wife had come. Parish कहते हैं कंट्री साइड एरिया को, तो कंट्री साइड एरिया जनाब बाथ सिटी है, वहाँ पे तो एक वाइफ है जनाब, वो wife had come. She was somewhat deaf and it was troublesome. वो कहता है वो डेफ है और ये हमारे लिए जो है ना प्रॉब्लमेटिक है, ट्रबलसम है उसके लिए भी। तो वो कहता है in cloth making she had such a textile bent. अच्छा, उसकी अपेयरेंस, अपीयर लुक को देखते हुए, उसकी क्लॉथिंग को, उसकी ड्रेसिंग को देखते हुए, तो वो अब ज़रा ना उसके अपीयरेंस के बारे में आपको गाइड करने लगा। देखिए कहते हैं in cloth making she had such a textile bent. उसका क्लॉथ मेकिंग के अंदर उसके पास ऐसा टेक्सटाइल बेंट है, कैसा, that she excelled the weavers of Ypres and Ghent. ये Y P R E S बेटा, ये वाइप्रेस नहीं बनता, इसे इप्रा कहते हैं। ये प्रोनाउंसिएशन आपने चेक कर लेनी बेटा। एंड गेंट, ये बेसिकली एक पेरिस का सिटी है और एक बेल्जियम का इंडस्ट्रियल सिटी है, ये उनके नाम है। तो इस लाइन का मकसद क्या हुआ, वो क्या बताना चाह रहा है इसके अंदर कि अगर हम इनके वीवर्स की बात करें, वीवर्स कहते हैं हु वीव्स द फैब्रिक्स, यानी कि जुलाहा जिसे हम कहते हैं जुलाया, ठीक है। तो वो कह रहा है जी उनके जो वीवर्स हैं ना इन सिटीज़ के, वो बड़े फेमस हैं, तो उनको भी ये पीछे छोड़ गई है। आगे देखें, In all the parish there was no such uh, other such a lady who could reach church before her to give charity. पूरे के पूरे पैरिश के अंदर, सिटी के अंदर कोई ऐसी लेडी नहीं जो इससे पहले जनाब पहुंच जाए चैरिटी देने के लिए। अब अच्छा, वाइफ ऑफ बाथ काम क्या करती है? Wife of Bath negative character है बेटा, लेकिन चैरिटी को वो बहुत पसंद करती है। तो आप और हम नॉर्मली ऐसे कोई मेल हो या फीमेल हो जो उसका जो फॉर एग्जांपल ये जो है काम वो नेगेटिव हो तो उसमें से वो चैरिटी करे तो हम उसे कोई भी अहमियत नहीं देते और देनी भी नहीं चाहिए। बेसिकली अगर काम नेगेटिव है तो उसमें से क्या चैरिटी करना या क्या इस तरह से, लेकिन वो उसका बता रहा है कि वो चैरिटी देने में जनाब दूसरों से आगे है, कोई भी ऐसा पैरिश में बंदा नहीं है जो इससे पहले जाके चैरिटी करे। आगे देखिए, इफ समवन डिड, अगर कोई ऐसे करता है, she indeed became so haughty, ऐसे क्या होता मतलब she feel arrogant, कि वो कहती है कि मेरे से कोई पहले कैसे हो सकता है जो जनाब ये नेक काम में हिस्सा डाले। That she lost all sense of charity and propriety, ऐसे उसे लगता है कि अब तो अगर मेरे से पहले कोई बंदा चैरिटी कर दे तो मुझे ऐसे होगा कि जैसे अब मुझे चैरिटी करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। कहते हैं इन टेक्सचर हर करचीफ, करचीफ बेटा हैंड करचीफ होता है जैसे रुमाल, तो करचीफ होता है जैसे आ, मतलब फॉर एग्जांपल वो जो आजकल फैशन भी है, ये फोर्टीन सेंचुरी का है, लेकिन बेटा आजकल भी ये फैशन है जो लड़के भी ऊपर रुमाल टाइप ऐसे कवर करते हैं अपने सर को, तो फीमेल भी स्कार्फ टाइप जो है उसे समझ लें। तो वर फाइन एंड डेलिकेट, वो क्या कह रहा है, in texture her kerchiefs were fine and delicate but I dare swear they were ten pounds in weight, और अगर मैं कसम कहूँ तो वो टेन पाउंड के वेट में, यानी कि अच्छा जो है ना कपड़ा वो पहनती है, खूबसूरत लगता है, ये उसकी अपीयरेंस आपको अभी बता रहा है। आगे देखें, कहता है which she wore on Sunday upon her head, वो संडे के संडे अपने सर पे जो लेती है उसकी बात कर रहा है। अच्छा, her stockings were very fine and scarlet red, उसकी स्टॉकिंग जो है वेरी फाइन है, बहुत अच्छी, और स्कारलेट रेड है। और स्कारलेट रेड जो है ना ये थोड़ा सा नेगेटिव है इस सेंस में कि ब्राइट रेड कलर जो है is the symbol and was the symbol in fourteen century, किस चीज़ का, अट्रैक्शन का। आज भी आपको पता है अगर हम लहंगे की बात करें तो वो रेड ही होता है। तो इन ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में बड़ी सारी चीज़ें जो आज भी कलर के हिसाब से हम बात करें बेटा तो वो रेडिश जो चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल रोज़ है तो वो भी हमारा जो लव का साइन है। तो ये भी जो क्या कह रहा है वो स्कारलेट रेड है उसने जो पहना, एंड टाइटली टाइट, तो इट मीन्स अगर हम ये कहें कि वो टाइट्स पहनती थी उस एज में फोर्टीन सेंचुरी में, तो आज ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में बेसिकली फैशन बना हुआ है। तो ये आज का नहीं, फैशन के बारे में थोड़ा सा गाइड कर दूं बेटा, हर फिफ्टी इयर्स के बाद या सिक्सटी के बाद वो रिपीट होता है, ठीक है। अब इसमें कोई मुझे एग्जैक्ट फिगर का नहीं पता कि मतलब ईयर्स के बारे में अगर मैं बात करूं कि वो सिक्सटी हैं या फिफ्टी हैं। नॉर्मली ऐसे होता है कि पहले जनाब जो रिवाज चल रहा होता है वो बाद में जनाब उसे विलेजर्स कहना शुरू कर देता है, पेंडू हो गया जनाब, और फिर एक वक्त आता है कि वही रिवाज दोबारा स्टार्ट हो जाता है। आगे देखें जी, वो कहते हैं her stockings were very fine and scarlet red and tightly tied, her shoes were very soft and new. अब बात सुन रहे हैं, चौसर ये क्या कर रहा है, उसके शूज़ की भी बात कर रहे हैं, और उसके मतलब आप देखें उसके स्कार्फ से लेके उसके पाँव तक और उसके वेयरिंग के बारे में जो वो बता रहा है, तो बेसिकली वो नेगेटिविटी उसकी बताना चाह रहा है इसके थ्रू। उसके अपीयरेंस ऐसी है, आगे नेगेटिविटी मैं क्यों कह रहा हूँ कि नेगेटिविटी बता रहा है, आगे जो लाइंस आने वाली है उसमें नेगेटिविटी है। ये हर करेक्टर आपने जो भी पढ़ा है पहले वो बड़े अच्छे तरीके से उसको स्टार्ट करता है, जैसे आपने मिलर पढ़ा तो उसमें भी उसको ऐसे लगता था हमें कि बड़ा पॉजिटिव करेक्टर है, एंड पे उसने बता दिया जनाब ये तो गंदा करेक्टर है, इन अ सेंस कि प्रोस्टिट्यूशन की बात करता है, सिन की बात करता है। एनी हो वो तो चलो उसका करेक्टर था, वो देख लीजिएगा अगर देखना हो तो। इसमें देखें वो कहता है her shoes were soft and new, इसका मतलब है कि वो उसके शूज़ के बारे में बता रहा है कि बड़े सॉफ्ट और न्यू है। अच्छा, Her bold and fair face was reddish in hue, उसका बोल्ड फेस और फेयर फेस जो है वो रेडिश इन ह्यू, वो रेड कलर का है। तो बेटा अगर फोर्टीन सेंचुरी में भी बात करें तो रेडिश चीक्स जो होते हैं या फेस जो होता है वो हमें आज भी पसंद है, और आज भी इसलिए हम जब मेकअप करते हैं, आप लोग फीमेल की मैं बात कर रहा हूँ, तो वो रेड कलर जो है ना वो लगा रहे होते हैं जो भी है बहरहाल चेहरे पे, तो वो सिंबल ऑफ ब्यूटी होता है। और बेसिकली अगर किसी का नेचुरल हो तो वो सिंबल ऑफ लाइफ भी होता है, ठीक है ना, लाइफ का भी सिंबल है वो। तो उस सेंस में ये रेडिश कलर को जो है ना लाइक करती है, तो वो उसका कह रहा है जी रेडिश कलर है उसका। She remained a very respectful woman all her life, she remained a respectful woman all her life. कहता है बड़ी इज्जतदार औरत है जनाब। इज्जतदार क्या देखें, वो कहता है इतनी इज्जतदार औरत है that through church she married five husbands in life. Church के थ्रू थ्रू जो है ना उसने पांच हस्बैंड से शादी किया। क्रिश्चियनिटी के अंदर I don't know मतलब ओवरऑल क्या सीन होता है, लेकिन अगर देखा जाए तो मैंने जो सुना था वो वंस होती है या इस तरह से शादी हो सकता है डिवोर्स के हिसाब से, मुझे नहीं पता। लेकिन इसने क्या किया, फाइव डिफरेंट मैरिड जो हैं वो चर्च के थ्रू इसने की हैं। तो नॉर्मली अगर देखें बेटा अलो भी हो, तो एक फीमेल का इस तरह पांच शादियां करना, ये जो चौसर बता रहा है नेगेटिव है। आगे देखें क्या कह रहा है, कहता है without counting the other links of her youth, उसके जवानी के दूसरे लिंक मैं काउंट नहीं कर रहा हूँ, मतलब चौसर कह रहा है मैं तो इतना जानता हूँ, she remained a respectable woman all her life, सारी ज़िंदगी बड़ी इज्जतदार औरत रही है और उसने चर्च के थ्रू पांच शादियाँ की हैं और अदर जो लिंक्स हैं मैं उनकी बात नहीं करता क्योंकि about which there is no need to speak the truth. कहता है कि मैं चाहता हूँ कि उन, उसके बारे में मैं क्या ट्रूथ बताना है, रहने ही दे, ठीक है, कहता हूँ वो बात ही छोड़ दें। आगे देखें, कहता है it was thrice that she journey to Jerusalem, तीन दफ़ा तो वो जेरूसलम गई है। For which she crossed many a foreign stream, कई उसने फॉरेन स्ट्रीम जो है नदियाँ वो क्रॉस की हैं, यानी कि एक फीमेल करेक्टर का इस तरह से दूसरे कंट्री में ऑल अलोन जाना, उसके साथ कोई और करेक्टर नहीं वो शो कर रहा, सिर्फ she is all alone, उसका जाना ये पॉजिटिव नहीं है। आगे देखें, वो कहता है she had visited the shrines of Rome and Bologna. ये जो स्पेलिंग है वो ज़रा देखें, B O U L O G N E, लेकिन इसकी प्रोनाउंसिएशन क्या है, बोलोनिया। इसकी प्रोनाउंसिएशन चेक कर लीजिएगा, बहरहाल ये भी सिटीज़ के नेम है। आगे देखें, and those of Spanish Galicia and Galicia and German Cologne, German Cologne, ये भी सिटीज़ के नेम है। She knew much of her wanderings by the way. अब ये क्या बता रहा है, वो कह रहा है कि उसे रास्तों का काफ़ी पता है, रास्तों का, और वार्निंग करती रहती है वो। तो ये बेसिकली अगेन बता रहा हूँ नेगेटिव इन अ सेंस कि चौसर जो है वो उस एज की जो फॉलीज थी और उस एज के जो करप्ट करैक्टर्स थे उनको आपके सामने इस तरह से लेके आ रहा है कि आपको पता चल जाए कि फोर्टीन सेंचुरी किस तरह की थी और उसमें क्या चल रहा था। आगे देखें बेटा, वो कहता है uh, she knew much of her wandering by the way that she was gap tooth, it is no lie to say. उसके गैप टूथ से कहता है उसमें मुझे झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है। गैप टूथ मतलब कई ए, लोग होते हैं बेटा जिनके टीथ के दरमियान गैप होता है, तो वो गैप टूथ थी। कहता है very easily upon an ambling horse she sat, और चलते हुए घोड़े के ऊपर जनाब वो बैठ जाती, मतलब she was very active lady, ठीक है। आगे देखें, her neck had a wimple, wimple भी अगेन स्कार्फ को कहते हैं जो हेड वेयरिंग जिसे कहते हैं। हर हेड हैड अ हैट, और उसने एक हैट भी पहनी होती थी which was as broad as a buckler और अ टार्च, वो जो बहुत बड़ी थी, वो आपने देखा होगा, वो मूवीज़ में भी आजकल भी चलती है वैसे, जो हम अगर जाते हैं फॉर एग्जांपल नॉर्दर्न एरियाज़ में तो वहाँ पे भी वो बड़ी हैट जो सेल हो रही होती है, तो ये उसी की बात कर रहे हैं। आगे देखें, a foot touching mantle, mantle कहते हैं क्लॉक और स्कर्ट को जो अक्सर फीमेल पहनती है। रैप्ड हर हिप्स लार्ज, वो कहता है उसने वो वो भी पहनी होती है। Her feet wore those spurs that were sharp, और उसके पाँव में वो स्पर्स हैं जो शार्प हैं। शार्प बेटा वो जो जब घोड़ा सवारी करनी होती है तो घोड़े के ऊपर बैठने के लिए वो जो आप पाँव नहीं रखते जहाँ पे वो लोहे के आयरन के बने होते हैं, उनको कह रहा है वो। अच्छा इन फ्रेंडशिप फ्रेंडशिप के अंदर she knew how to laugh and carp उसे पता है कि लाफिंग कैसे करनी है। बेटा जब हम कभी किसी के दोस्त बनते हैं, जब नए नए बनते हैं तो बड़े अंदाज के साथ हम मुस्कुराते हैं कि जनाब वो क्या समझेगा अगर मैं इस तरह से मुनासिब नहीं लगता। तो फिर जब हम ज़रा क्लोज़ फ्रेंड हो जाते हैं क्लोज़ तो फिर हम मतलब अपने हिसाब से नॉर्मल जैसे हमारा एक अंदाज़ है वैसे। तो कहता है फ्रेंडशिप में इसे पता है कि हमने लाफिंग कैसे करनी है और खाने पीने की बात कैसे कॉप एंड कॉप का मतलब यहाँ पे बेसिकली कॉप तो वैसे फ़िश की जो टाइप्स हैं उसे कहते हैं। तो वो यहाँ पे वो क्या है खाने पीने के हवाले से कि उसे फ्रेंडशिप में पता है कि खाने पीने की क्या बात करनी है और मुस्कुराना कैसे, स्माइल कैसे देनी है। अच्छा ओविड्स रेमेडी, ओविड एक पोइट है इंग्लिश और उसके रेमेडीज इसने जो है ना of love she knew by chance, by chance इसने कोई दो चार पढ़ ली हैं जनाब, तो अब उसके वो शोखियाँ बखेरती रहती है। Of that art she could present some old dance, और इसी तरह से वो थोड़ा बहुत डांस भी कर लेती है। तो this is the whole character of The Wife of Bath by Geoffrey Chaucer, जिसके अंदर वो आपको सारे का सारा उसका इमेज दिखा रहा है कि वो किस तरह थी। इसी तरह आपने नेक्स्ट जो है करेक्टर्स प्रायरस है, दी प्रायरस, और प्रायरस जो है वो हेड नन है। बहरहाल वो जब डिस्कस करेंगे तो उसके बारे में आप बता, आपको बता दिया जाएगा। Thank you very much.